प्रशन 10 अवकलज का प्रियोग करके सन्नेक रिटन मान गयात कीजे लॉग 10.1 to the base 10 जबकि लॉग E to the base 10 हमें मिला है 0.4343 के बराबर अर्थात यहां हमें लॉग X का रूप मिला है तो माना Y बराबर है लॉग X to the base 10 क्योंकि यहां हमें लॉग X का रूप मिला है तो हमने Y को लॉग X to the base 10 मान लिया जहां X हमें क्या लेना है ऐसा मान लेना है कि हमें उसका लॉग to the base 10 गयात हो इस परश्ट है कि हमें लॉग 10 का मान पता है तो हमें यहां X का मान लेना है 10 delta x कितना हो जाएगा x में तरूटी 0.1 ताकि x plus delta x यह मान 10.1 के बराबर हो जाएगा अब dy by dx निकालते है तो dy by dx क्या होता है log x का 1 upon x परन्तु यहां base 10 है तो यह मान हो जाएगा 1 upon x into log e to the base 10 यह मान dy by dx का हो गया अब delta y अर्थात y में तरूटी delta y का हमारा सूत्र है delta y बराबर dy by dx into delta x जो बराबर हो गया log e to the base 10 upon x अब हमें log e to the base 10 मिला है 0.4343 तो इस मान को हम रख देते हैं तो मान रखने से हमें मिलेगा 0.4343 upon 10 into 0.1 हमारा x का मान है 10 तो x का मान हमने 10 रख दिया delta x है 0.1 तो delta x का मान हमने 0.1 रख दिया calculate किया तो यह मान हो गया 0.004343 के बराबर अब समी करण 1 हमारा क्या है y बराबर log x to the base 10 तो यदि x में 30 delta x हो और y में 30 delta y हो तो y प्लस delta y बराबर हो गया log x प्लस delta x y हमारा क्या हमने माना है log x to the base 10 तो y का मान हमने रख दिया log x to the base 10 प्लस delta y बराबर हो गया log x प्लस delta x to the base 10 अब जो मान हमने क्यात कर लिये हैं और दिये वे हैं उन मानों को रख दिया तो log x to the base 10 x जब हम मान रखेंगे 10 तो यह हो जाएगा log 10 to the base 10 प्लस deltta y हमने calculate कर लिया है देल्टा y का मान हमारा है 0.004343 यह मान हमने यहां रख दिया प्लस log x het up experience x plus delta x हमारा 10.1 है उसको हमने यहां 10.1 रख दिया तो इस प्रकार log 10.1 to the base 10 पराबर हो गया 1 क्योंकि log 10 base 10 एक होता है तो यह हो गया 1 प्लस 0.004343 अर्थात मान हो गया 1.004343 के बराबर जो की हमारा approximate मान है, sun nicotin मान है, log 10.1 to the base 10 का.